नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा KVS PRT से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट नंबर आज तेरहवां प्रैक्टिस सेट है। इससे पहले मैंने बारह प्रैक्टिस सेट आपको करा चुका हूं और प्रैक्टिस सेट में तीस प्रश्न लेकर आता हूं। आपको पता होगा कि KVS PRT में साठ प्रश्न जो है पूछे जाएंगे, उसी के लिए ये मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ। तो अगर साठ नंबर काफ़ी मायने रखता है अगर किसी एग्जाम में, और वो भी एक सौ अस्सी नंबर में, जो कि साठ नंबर सिर्फ सीडीपी pedagogy से पूछा जाएगा, तो कितना महत्वपूर्ण है ये आपके एग्जाम के लिए। तो केवीएस एग्जाम के आप तैयारी करते होंगे तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और केवीएस से रिलेटेड मैं कुछ नोट्स जो है प्रैक्टिस सेट भी अपने टेलीग्राम पर मैंने शेयर किया, तो उन सभी को पाने के लिए आप लिंक लिंक दिया गया है नीचे टेलीग्राम चैनल का, वहां से जाकर आप ले सकते हैं, बिल्कुल फ्री में उपलब्ध है। बाकी बहुत से नोट्स मैंने उस पर शेयर किया हूं, तो वो भी आप देखकर ले लीजिएगा, आपके काम की युक्त जो होगा। चलिए दोस्त, आज चलते हैं प्रैक्टिस सेट तेरह के प्रश्न नंबर पहले पर। प्रश्न नंबर पहला कह रहा है कि एक शिक्षक को अपनी सभी प्रतिभाओं के विकास का प्रयास करने के लिए चाहिए। ऑप्शन ए है सभी खेल खेलें, ऑप्शन बी सभी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग ले, ऑप्शन सी है सभी विषयों का गहन अध्ययन करें, और डी है दूसरों का विकास करें। तो प्रश्न नंबर पहला का जो हमारा विकल्प सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प, सभी पाठ्य सहगामी क्रियाओं में भाग लेंगे। इससे बेस्ट ऑप्शन जो है कहीं नहीं मिलेगा, तो बी वाला विकल्प जो है पहला का सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा जो प्रश्न में, अच्छा सीडीपी या, या pedagogy में एक पॉइंट होता है कि जब भी आप प्रश्न पढ़ें तो प्रश्न के अकॉर्डिंग पॉजिटिव सेंस वाले ऑप्शन को ज़्यादा ढूंढिएगा। जो आपको लगे कि एक बालक के लिए ऐसा व्यवहार करना चाहिए, आप उसी विकल्प के साथ जाइएगा। उसी तरह यहाँ पर देखिए, शिक्षक को, शिक्षक की यहाँ पर बात हो रही थी, तो शिक्षक को अपनी सभी प्रतिभाओं का विकास करना है, तो सभी पाठ्य सहगामी क्रियाएं, कोई भी क्रियाएं हों, चाहे शैक्षिक कह सकते हैं या सह शैक्षिक कह सकते हैं, उन सभी क्रियाओं में, प्रक्रियाओं में भाग लेना चाहिए, तभी उसकी सभी प्रतिभाओं का विकास हो सकता है। तो बी वाला विकल्प पहला का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर दूसरा, बालकों को श्रेष्ठ रूप से सीखने के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए है विद्यालय में अच्छा पुस्तकालय हो, ऑप्शन बी है शिक्षक बालकों को अधिकाधिक गृह कार्य देता हो, ऑप्शन सी है बालक के माता पिता अथवा संरक्षक सभी भी शिक्षा में रुचि रखे हों, ऑप्शन डी है शिक्षा कक्षा में बालकों को क्रियाशील बनाए हेतु शिक्षण कार्य करते हों। दूसरा का जो हमारा विकल्प सही होगा वो होगा बालकों को श्रेष्ठ रूप से सिखाने के लिए आवश्यक है, तो वो है हमारे विकल्प के अकॉर्डिंग डी वाला विकल्प सही हो जाएगा कि शिक्षक शिक्षक कक्षा में बालकों को क्रियाशील बनाने हेतु शिक्षण कार्य करते हो, वो वाला ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा, और यह करा कि प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व है। प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व क्या है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तीसरा, ऑप्शन ए है शिक्षण सामग्री की विविधता, ऑप्शन बी है प्रयुक्त शिक्षण तकनीक, और सी है संप्रेषण विशेष सामग्री, और डी है बालक शिक्षण के मध्य अंतः संबंध। तो देखिए प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व आपको इसमें से बताना है, लेकिन हमें तो लगता है कि सभी ऑप्शन सही है, लेकिन इसमें जो बेस्ट ऑप्शन होगा वो होगा बी वाला, प्रयुक्त शिक्षण तकनीक। आप तरीका कौन सा अपनाते हैं पढ़ाने के लिए, वही प्रभावी शिक्षण का प्रमुख तत्व हो जाता है। ध्यान रखिएगा, प्रमुख तत्व या आवश्यक तत्व वही होता है आपका तकनीक। पढ़ाने का तकनीक कितना अच्छा होगा वही आपकी जो है शिक्षण कक्षा को रोचकता प्रदान करेगा। तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, लेकिन सभी ऑप्शन पॉजिटिव सेंस को प्रदर्शित कर रहे हैं, लेकिन उसमें से भी बेस्ट ढूंढना था आपको, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा प्रश्न के अकॉर्डिंग। प्रश्न नंबर आगे चलते हैं चार पर, यदि आप अपनी कक्षा में उच्च कोटि का अधिगम करना चाहते हैं तो आपके लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए है शिक्षक व्याख्यानों तथा अधिगम परीक्ष परीक्षणों की, ऑप्शन बी है बालकों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से अधिगमित सांस्कृतिक प्रतिमानों की, ऑप्शन सी है बालकों द्वारा शैक्षिक सांस्कृतिक पक्षों के व्यवहारिक प्रशिक्षण की, और डी है बालकों को अपनी पाठ्य पुस्तकों की सामग्री को दैनिक रूप से रटने की। तो रटने की तो कभी बातें नहीं होगी। प्रश्न नंबर चौथा का डी वाला ऑप्शन इसी तरह कट जाएगा। व्याख्यान नहीं करना है भाई, सीधी बात। ऑप्शन बी है कि बालकों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से अधिगमित सांस्कृतिक प्रतिमानों की। तो देखिए यहाँ पर पूछ क्या रहा है प्रश्न कि यदि आपकी कक्षा में उच्च कोटि का अधिगम करना है, उच्च कोटि का, तो बालकों द्वारा शैक्षिक सांस्कृतिक पक्षों के व्यवहारिक प्रशिक्षण, इसी के साथ जाइएगा, सी वाला ऑप्शन इसका बेस्ट हो जाएगा। प्रश्न के वर्डिंग चौथा का सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर पांच, आपके अनुसार शिक्षण का स्वरूप है। ऑप्शन ए है एक अंत प्रतिक्रिया मात्र है, ऑप्शन बी है सीखने में सहायक प्रतिक्रिया है, ऑप्शन सी है एक परिपक्व एवं दूसरे अपरिपक्व व्यक्ति के मध्य संबंध है, और डी है उपयुक्त सभी। पांचवा का विकल्प जो सही होगा वो होगा उपयुक्त डी वाला विकल्प, क्योंकि यह एक अंत प्रक्रिया मात्र है और सीखने में सहायक है। ये प्रक्रिया होती है भाई, शिक्षण स्वरूप का ये कार्य ही होता है, शिक्षण का कार्य होता है कि सिखाना, सहायता करना किसी का।
ऑप्शन ए है परिपक्व, दूसरे अपरिपक्व, ये भी बात उसी से रिलेटेड है, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर छठवां है कि एक शिक्षक को अपनी कक्षा में नियंत्रण हेतु किस विधि का प्रयोग करना चाहिए? किस विधि का प्रयोग करना चाहिए नियंत्रण हेतु? ऑप्शन ए है प्रभुत्ववादी उपागम, ऑप्शन बी है प्रजातांत्रिक उपागम, ऑप्शन सी है बालकों के दुर्व्यवहार को व्यस्तता से कम करने के उपाय, और डी है निष्पक्ष रूप से विद्यालय नियमों के अनुसार अनुपात की बाध्यता। इसमें से कौन सा विकल्प छठवां का सही होगा वो आपको बताना है। अनुपातित नियमों की बाध्यता तो कभी नहीं करना है नियंत्रण के लिए। बालकों के दुर्व्यवहार को व्यस्त भी कम करने के बजाय ये भी नहीं कर सकते हैं, प्रभुत्ववादी तो कर ही नहीं सकते। बी वाले विकल्प के जाइएगा, प्रजातांत्रिक उपागम होना चाहिए, प्रजा प्रधान होनी चाहिए। बी वाला विकल्प जो है छठवां का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सातवां है कि शिक्षण प्रक्रिया के दौरान सभी बालक आपके द्वारा पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर नहीं देते तो आप इस समस्या का समाधान कैसे करेंगे? कैसे करेंगे आप इस समस्या का समाधान जब आप प्रश्न पूछ रहे हैं और उत्तर गलत मिल रहा है तो? ऑप्शन ए है प्रश्न बार बार दोहराकर, ऑप्शन बी है बालकों पर गुस्सा होकर, ऑप्शन सी है प्रश्नों को वहीं छोड़ देंगे, और डी है प्रश्न बदलकर उत्तर प्राप्त करेंगे। तो कौन सा तरीका आप अपनाएंगे ऐसी परिस्थिति जब आपके सामने आएगी? तो खुद पर एक्सपेरिमेंट कर कर, खुद पर अनुभव कर कर इस चीज़ का उत्तर दीजिएगा। इस प्रश्न का डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न बदल कर उस प्रश्न का उत्तर निकलवा लेंगे, ये तरीका सबसे अच्छा होता है, ठीक है ना। जब उत्तर सही नहीं दे बालक आपके प्रश्नों के, तो डी वाला विकल्प सातवां का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर आठ, शिक्षण अभिभावक वार्तालाप का सबसे बड़ा लाभ क्या होता है? शिक्षक और अभिभावक का जो वार्तालाप होता है उसका सबसे बड़ा लाभ क्या होता है? सबसे बड़ा लाभ इसमें से ढूंढना है प्रश्न नंबर आठ का। आ, विकल्प है कि ऑप्शन ए है कि बालकों की उपलब्धियों और लक्ष्यों के बारे में शिक्षक और अभिभावक दोनों सहमत हो जाते हैं। ऑप्शन बी है शिक्षक और अभिभावक को समझता है कि उनके बालकों को किस आधार पर कितने कितने अंक दिए जाएं। ऑप्शन सी है अभिभावक शिक्षक को बालक का पूर्व वृत्त बताता है। ऑप्शन डी है अभिभावक शिक्षक से पूछने पूछे कि बालक का गृह कार्य पूरा करने में वह कैसे तथा कितनी सहायता करे। तो इसमें से जो बड़ा लाभ जो होगा प्रश्न नंबर आठ का, वो हमारा पहला ही विकल्प सही हो जाएगा, पढ़ने से ही पता चल रहा है। बाकी ये पूछ कर तो अंक देना नहीं है, पूर्व वृत्तांत की कोई ज़रूरत नहीं है। अभिभावक से पूछकर गृह कार्य पूरा करने में वह कैसे मदद करना चाहिए, ये भी हो सकता है। लेकिन ये चीज़ जो है ना, ये इससे भी बेस्ट ऑप्शन आपका ए वाला विकल्प जो है आठवां का सही हो जाएगा।
प्रश्न नंबर नौ है कि समय समय पर पाठ्य पुस्तकों को बदलते रहना चाहिए, चूँकि ऑप्शन ए शिक्षक एक ही पुस्तक पढ़ाते हुए उबने लगता है, ऑप्शन बी है नए शिक्षकों को लिखने का अवसर मिलता है, ऑप्शन सी है ज्ञान का नवीकरण होता है और डी है उपयुक्त सभी। कौन सा विकल्प सही होगा? तो देखिए समय समय पर पाठ्य पुस्तकों को बदलते रहना चाहिए, चूंकि शिक्षक एक ही पुस्तक को पढ़ाने से उबने लगते हैं, ये वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा नौवां का पहला। प्रश्न के अकॉर्डिंग हमारा नौवां का पहला विकल्प जो है सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस, निम्न में से क्या एक आजकल की आजकल दी जा रही शिक्षा की प्रमुख विशेषता है? कौन सा है इसमें से ऑप्शन? ऑप्शन ए है बालकों के भविष्य को सुधारती है, ऑप्शन बी है इसमें ज्ञान का स्वरूप एकदम सैद्धांतिक है, ऑप्शन सी है इसमें ज्ञान उच्च श्रेणी का है और डी है इनमें ज्ञान का स्वरूप नीरस है। तो नीरस तो कभी नहीं हो सकता। प्रश्न नंबर दस, ऑप्शन नंबर जो बी वाला विकल्प है उसका सही हो जाएगा, क्योंकि यह एक समय एक समय जो सैद्धांतिक रूप में एकदम ये प्रस्तुत किया जा रहा है आजकल की शिक्षा व्यवस्था जो है, तो बी वाला विकल्प जो है दस का सही हो जाएगा, बाकी सभी ऑप्शन गलत हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह है कि आपके अनुसार कक्षा के सभी बालकों को एक जैसा ही गृह कार्य देना ठीक है? आप बताइएगा। ऑप्शन ए है जी हाँ, इससे मूल्यांकन सही होता है। ऑप्शन बी है जी नहीं, क्योंकि सब बालकों का योग्यता स्तर समान नहीं होता। ऑप्शन सी जी नहीं, क्योंकि बालकों की अभिरुचि अलग अलग होती सकती है। और डी जी हाँ, क्योंकि शिक्षक का काम आसान हो जाता है। तो शिक्षक का काम कभी आसान नहीं करना है, पहला ऑप्शन ऐसे कट जाएगा प्रश्न नंबर ग्यारह का। और देखिए सी वाला जी नहीं, क्योंकि बच्चों की अरुचि अलग अलग होती है, यही यही ऑप्शन सही है। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, क्योंकि हर बालक का अलग अलग होता है, योग्यता रुचि क्षमता अलग अलग होती है, इसीलिए अलग अलग कार्य देने चाहिए। सी वाला विकल्प जो है ग्यारह का सही हो जाएगा। समान कभी गृह कार्य मत दीजिएगा। प्रश्न नंबर बारह, आप अपनी कक्षा में बालकों की मौखिक अभिव्यक्ति का विकास कैसे करेंगे? कैसे करेंगे मौखिक अभिव्यक्ति का विकास? ऑप्शन ए है वाद विवाद द्वारा, बी प्रश्न पूछकर, सी नाटक आयोजित कराकर और डी है चर्चा परिचर्चा कराकर। तो कौन सा विकल्प बारह का सही होगा वो आपको बताना है। तो देखिए वाद विवाद भी ये भी सही है, प्रश्न भी सही है, लेकिन सबसे ज़्यादा अंक आपको मिलना चाहिए चर्चा परिचर्चा के माध्यम से, जो है मौखिक अभिव्यक्ति का अगर विकास करना चाहते हैं तो बेस्ट वाला ऑप्शन हमारा डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तेरह, अधिगम हेतु उपयुक्त परिस्थिति है। है सीखने की उचित ढंग, बी प्रेरणा का योगदान, सी सीखने की इच्छा और डी ये सभी। तो अधिगम हेतु उपयुक्त परिस्थिति क्या है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर तेरह का। और तेरह का जो हमारा विकल्प सही होगा वो वाला डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, ये सभी जो है जाएंगे। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौदह, निम्न में से क्या एक उत्तम शिक्षण की विशेषता नहीं है? उत्तम शिक्षण की विशेषता इसमें से क्या नहीं है वो आपको बताना है। ऑप्शन ए यह है यह बालक कठिनाइयों का निदान करता है। ऑप्शन बी है यह बालक कठिनाइयों का उपचार करता है। ऑप्शन सी है यह बालक योग्यताओं में संवर्धन करता है और डी है यह संयोगात्मक अस्थिरता का सृजन करता है। तो उत्तम शिक्षण की विशेषता नहीं है तो वो हमारा विकल्प जो है चौदह का सही होगा वो डी वाला। क्यों भाई? ये संवेगात्मक अस्थिरता सृजन करेगा, उत्तम शिक्षण नहीं करेगा, कभी नहीं करेगा। तो डी वाला विकल्प जो है ये निगेटिव सेंस को प्रदर्शित कर रहा है, चौदह का डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह है कि यदि आप अपनी कक्षा में प्रभावशाली शिक्षण कराना चाहते हैं तो किस तरह का ज्ञान आपके लिए आवश्यक है? किस तरह का ज्ञान आपको लिए आवश्यक है अगर आप प्रभावशाली शिक्षण कराना चाहते हैं तो? ऑप्शन ए है पाठ्य विषय विषय संबंधी अंतःवस्तु अंतःवस्तु का ज्ञान, ऑप्शन बी शिक्षा शास्त्र संबंधी अंतःवस्तु का ज्ञान और ऑप्शन बी सी है पाठ्यक्रम संबंधी ज्ञान और डी उपयुक्त सभी। पंद्रह का जो विकल्प सही होगा ये सभी वाले विकल्प सही हो जाएंगे। इन सभी चीज़ों का आपके अंदर ज्ञान होना चाहिए तभी आप प्रभावशाली शिक्षण करा सकते हैं। तो डी वाला ऑप्शन हमारा पंद्रह का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह है कि जब कोई बालक अपने पुराने अनुभवों के द्वारा सीखता है तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन बी है साहचर्यात्मक अधिगम, ऑप्शन ए है साहचर्यात्मक अधिगम, बी है गामक अधिगम और सी है अधिगम स्थानांतरण और डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। सोलह का जो हमारा विकल्प सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर पहला, साहचर्यात्मक अधिगम इसको हम कह सकते हैं। एक तरह का ये साहचर्यात्मक अधिगम का परिभाषा हो जाता है, ठीक है ना। पुराने अनुभव से सीखता है जब बालक तो उसको साहचर्यात्मक एक जोड़ कर सीखता है ना, तो ये वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्रह है कि प्रगतिशील शिक्षाविदों के विचारों से पाठ्यक्रम संबंधी अनुभवों की श्रृंखला को निर्धारित किया जाना चाहिए। ऑप्शन ए है बालकों की रुचियों को सातत्य अनुक्रम में, ऑप्शन बी है आधारभूत पाठ्यक्रमों के संगठन के अनुरूप और सी है विषय वस्तु की तार्किकता के आधार पर और डी है पाठ्यक्रम निर्माता के संगठन के आधार पर। सत्रह का जो विकल्प हमारा सही होगा वो होगा विषय वस्तु की तार्किकता के आधार पर जो है पाठ्यक्रम संबंधी जो अनुभव है ना वो श्रृंखलाबद्ध करना चाहिए। ये है हमारे प्रगतिशील शिक्षाविदों का विचार। सी वाला विकल्प जो है सत्रह का हमारा सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर अठारह है कि वह परिस्थिति जिसमें कोई बालक कुपोषण का शिकार हो सकता है। ऑप्शन ए है अधिक श्रम, अपार निद्रा की स्थिति, बी दूषित वातावरण, रोगग्रस्त की स्थिति, और सी अपेक्षा पूर्ण व्यवहार, खेलकूद की अवहेलना, और डी उपयुक्त सभी। तो अठारह का हमारा कौन सा विकल्प? डी वाला विकल्प है, क्योंकि ये सभी की वजह से बालक जो है कुपोषण का शिकार हो सकता है। तो इस तरह से हमारा डी वाला विकल्प के ही साथ जाइएगा। प्रश्न नंबर उन्नीस है कि आप कक्षा आप कक्षा में बालकों के सामने एक प्रश्न रखते हैं। आप देखते हैं कि कक्षा के अधिकांश बालक उस प्रश्न का उत्तर देने के लिए अति आतुरता से हाथ उठा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? कितना अच्छा प्रश्न है। ऑप्शन है आप बालकों की इतनी अधिक आतुरता पर नाराज होंगे। क्यों बात नाराज हो जाएंगे? नहीं होंगे। तो पहला ऐसा ही कट गया। ऑप्शन बी है आप उनकी आतुरता को अशुभ लक्षण मानेंगे, ये भी गलत बात, ये ये कभी नहीं हो सकता। ठीक। सी है आपको यह नोट करने का अवसर मिलेगा कि कौन-कौन से छात्र ऐसे हैं जो उत्तर देने के लिए हाथ नहीं उठा रहे हैं। प्रश्न के और ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा कौन सा विकल्प? सी वाला विकल्प सही हो जाएगा, और डी वाला तो हो ही नहीं सकता क्योंकि दो विकल्प तो मैं पहले ही काट चुका हूँ। उन्नीस का हमारा सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बीस पर। बार बार कहने के बावजूद कोई बालक कक्षा में देर से आता है, आप उस इस उसकी इस समस्या का उपचार कैसे करेंगे? कैसे करेंगे आप? ऑप्शन ए है उसे कक्षा में नहीं घुसने देंगे, ऐसा करेंगे नहीं, तो पहला विकल्प तो हमारा गलत। ऑप्शन बी ऐसा करेंगे तो आपको दंड भी मिलेगा सरकार के द्वारा, ध्यान रखिएगा, ये वाला विकल्प गलत हो जाएगा। ऑप्शन बी है उसके अभिभावक को इस संबंध में सूचित करेंगे, चलिए थोड़ा बहुत लगता है। सी वाला पाठशाला में प्रधानाध्यापक को इसकी सूचना देंगे, और डी है उसकी अनदेखी कर देंगे, अनदेखी कभी नहीं करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो बहुत बड़ा मुद्दा है। और बी वाले विकल्प के ही साथ जाइएगा, प्रधानाध्यापक को सूचित नहीं करना है, उसके अभिभावक को इस संबंध में सूचित करेंगे कि क्यों आपका बालक जो है लेट से आ रहा है कक्षा में। तो बी वाला विकल्प जो है बीस का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस है कि बुनियादी शिक्षा का आधार मनोवैज्ञानिक माना जाता है, इसका प्रमुख कारण।
ऑप्शन ए है पाठ्य विषय वस्तु की अपेक्षा बालकों को प्रधानता देना, ऑप्शन बी है हस्तशिल्प को प्रधानता नहीं देना, और सी है ज्ञानेंद्रियों की शिक्षा देना, और डी उपयुक्त सभी। प्रश्न नंबर इक्कीस का जो हमारा विकल्प सही होगा उसमें जो है बालक को प्रधान दिया जाता है बुनियादी शिक्षा में। सीधी बात है, बुनियादी शिक्षा में बालक को प्रधान दिया जाता है। हस्तप्रस्थ शिक्षा की बात होती है, यहाँ पर यहाँ पर नहीं दिया है तो ये तो विकल्प कट ही जाएगा। ए वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बाईस है कि व्याख्यान विधि हेतु सर्वश्रेष्ठ परिस्थिति है। व्याख्यान विधि और ये कहाँ देंगे तो उस उच्च शिक्षा व्यवस्था में दिया जाता है। प्रश्न का ऑप्शन देखते हैं। जब एक शिक्षक किसी नवीन या जटिल पाठ को प्रारंभ करने जा रहे हो, बी जब शिक्षक किसी सैद्धांतिक पक्ष की व्याख्या करना चाहता हो, और सी जब शिक्षक किसी प्रदर्शन की व्याख्या करने में रुचि रखे ते हो, और डी उपयुक्त सभी। बाईस का जो विकल्प हमारा सही होगा वो होगा बी वाला विकल्प, क्योंकि जब शिक्षक किसी सैद्धांतिक पक्ष की व्याख्या करना चाहता है तब उसके लिए सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है व्याख्यान विधि। वैसे तो ये उच्च शिक्षा में प्रयोग की जाती है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तेईस पर शिक्षा के स्वरूप को परिभाषित किया जाता है। ऑप्शन ए ए है ज्ञान अर्जन के रूप में, ऑप्शन बी पुस्तकों से ज्ञान प्राप्ति के रूप में, और सी अनुभव द्वारा होने वाले ज्ञान वृद्धि के रूप में, और डी विद्यालय शिक्षा में पर्यायवाची शब्द के रूप में। कौन सा विकल्प तेईस का सही होगा? तो वो सी वाला विकल्प, अनुभवों के द्वारा होने वाला ज्ञान की वृद्धि के रूप में जो है शिक्षा के स्वरूप को परिभाषित किया जाता है। सी वाला विकल्प तेईस का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौबीस, प्राथमिक स्तर पर शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए क्योंकि ऑप्शन ए है इससे देश प्रेम की भावना विकसित होती है, ऑप्शन बी है इससे बालकों को पाठ्य वस्तु समझने में सुविधा होती है, ऑप्शन सी है इससे मातृभाषा के विकास में सहायता मिलती है, और डी है बालकों को अपने आसपास के वातावरण को समझने में सहायता मिलती है। चौबीस का जो विकल्प हमारा सही होगा वो डी वाला विकल्प। देखिए जब उनको आप मातृभाषा में शिक्षा देंगे तो उससे उनका क्या होता है कि उनका जो वातावरण होता है ना उसके आसपास की जो चीज़ें होती हैं उनको समझने में सहायता मिलता है। तो एक तरह से कह सकते हैं उनको वातावरण जो आसपास का होता है उसको समझने में सहायता मिलता है। तो डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, बेस्ट ऑप्शन हमारा। प्रश्न नंबर पच्चीस, एक बालक गणित समझने में बहुत कमजोर है, आप उसकी सहायता के लिए निम्न में से क्या उपचार करेंगे? गणित में कमजोर है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन ए है प्रधानाध्यापक से इस विषय में परामर्श लेंगे, ऑप्शन बी है उस बालक के माँ बाप से समुचित परामर्श लेंगे, ऑप्शन सी है उस बालक से बात करके पता लगाएंगे कि गणित में उसकी क्या दिक्कत है और तत्पश्चात उसे दूर करेंगे, और डी है कक्षा में गणित में सबसे तेज बालक को आदेश देंगे कि वह उसका उस बालक कमजोर बालक की मदद करे।
तो देखिए सी वाला ही विकल्प सही हो जाएगा, पहले आप निदान करेंगे फिर उपचार करेंगे, तो ठीक है ना, पहले उसके बारे में पता लगाएंगे कि क्यों उसकी दिक्कत आ रही है, उसके बाद उसका उपचार करेंगे। तो सी वाला विकल्प 25 का सही हो जाएगा, बेस्ट ऑप्शन है प्रश्न के अकॉर्डिंग। प्रश्न नंबर 26, मानसिक रूप से विकलांग बालकों की बुद्धि लब्धि होती है। प्रश्न नंबर 26, मानसिक रूप से विकलांग बालक जो होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो 70 से कम, वो 25 से अधिक होती है जो मानसिक रूप से विकलांग बालक होते हैं। तो हमारा विकल्प जो सही होगा वो होगा टी वाला विकल्प, ध्यान रखिएगा 26 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 27, कक्षा कक्ष में शिक्षण प्रक्रिया के दौरान दो बालक आपस में बातें करते रहते हैं, आपके ख्याल से उनके इस कार्य से ऑप्शन ए है उन दोनों को हानि होती है, ऑप्शन बी है सारी कक्षा को हानि होती है, ऑप्शन सी है शिक्षक का ध्यान भटकता है और डी है उपयुक्त सभी। तो विकल्प कौन सा सही होगा? वो हमारा विकल्प सही होगा डी वाला विकल्प। इससे सभी विकल्प जो है इसी के अकॉर्डिंग बताया गया है, प्रश्न के अकॉर्डिंग, क्योंकि दो बालक करेंगे तो अपना नुकसान करेंगे, साथ में जो कक्षा में बच्चे हैं उनका भी, और शिक्षक का ध्यान भटकेगा। तो डी वाले के ही साथ जाइएगा। आगे चलते हैं 28 प्रश्न, बालकों को अधिगम का मूल्यांकन प्रमुख रूप से होना चाहिए। बालकों के अधिगम का मूल्यांकन प्रमुख रूप से होना चाहिए। ऑप्शन ए सतत एवं व्यापक प्रक्रिया से, ऑप्शन प्रत्येक सत्र के अंत में, ऑप्शन सी प्रत्येक पाठ के अंत में और डी वर्ष के अंत में। तो कैसे होना चाहिए? प्रश्न नंबर 28 का विकल्प हमारा पहला, सतत एवं व्यापक प्रक्रिया के माध्यम से। सतत का मतलब कि हर पाठ के बाद और व्यापक का मतलब कि उस पाठ के सभी स्तर, यानी जहां से शुरू किए और जहां तक अंत किए उसके सभी पक्ष से जो है उसमें सम्मिलित करना चाहिए, जिससे कि उससे क्या होगा, उसकी मानसिक, शारीरिक सभी चीज़ों का संवेगात्मक नैतिकता सभी का उसका विकास, मतलब एक तरह का सम्मिलित होना चाहिए, आप विकास कर सकते हैं या सम्मिलित कर सकते हैं। तो ए वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 29 है कि बालकों के अनुवांशिकी गुणों में परिवर्तन है। ऑप्शन ए है उसके अनुवांशिक व्यवहारों के प्रतिमानों तक सीमित, ऑप्शन बी उनके अनुवांशिक व्यवहारों की संरचना तक सीमित, ऑप्शन सी उसके अनुवांशिक प्रतिमानों संरचना संरचनात्मक व्यवहारों तक सीमित और डी है जन्म के पश्चात ही संभव। तो बालकों के अनुवांशिक गुणों में परिवर्तन है, क्या है भैया? तो वो है उनके अनुवांशिक प्रतिमानों संरचनात्मक व्यवहारों तक सीमित होते हैं। सी वाला विकल्प 29 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 30, शिक्षा के उद्देश्य का मूलभूत स्रोत क्या है? शिक्षा के उद्देश्य का मूलभूत स्रोत क्या है? प्रश्न नंबर 30 कह रहा है वो है मानव और अनुभव। ए वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा 30 का। तो ये थे हमारे सीडीपी प्रैक्टिस सेट नंबर तेरह का अंतिम प्रश्न और समाप्त हो गया। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। चलिए दोस्त वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.